Hello friends, आप सभी का ZASowledge में बहुत बहुत स्वागत है। आशा करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि आप योनो एसबीआई, जो कि एसबीआई बैंक का एक मोबाइल ऐप है, उसके द्वारा आप किस तरह से मनी ट्रांसफ़र कर सकते हैं। यदि आप एसबीआई के अकाउंट में मनी ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो भी कर सकते हैं, अगर आप किसी और बैंक के अकाउंट में मनी ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो भी आप कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम वही देखेंगे कि आप किस तरह से मनी ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, करते हैं वीडियो को स्टार्ट। आप देखिएगा इसको टिल लास्ट। एंड फ्रेंड्स, यदि आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके पास के बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको मेरे चैनल की आने वाली सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके।
फ्रेंड्स, इसके लिए सबसे पहले आपको अपना योनो एसबीआई का ऐप ओपन करना होगा। जब आप इसे ओपन करेंगे तो कुछ इस तरह से शो होगा। फ्रेंड्स, अब इस पेज पे आप यहाँ देख रहे हैं, यहाँ पे एम पिन लिखकर आ रहा है और यहाँ पे स्पेस दिया गया है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको अपना एम पिन लिखना होगा। फ्रेंड्स, जब आप बैंक में नेट बैंकिंग के लिए अलाउ करते हैं तो आपको वहाँ से एम पिन दिया जाता है, तो वो एम पिन ही आपको यहाँ पे फिल कर देना होगा। फ्रेंड्स, यदि आपको अपना एम पिन नहीं पता है तो आप यहाँ पे लिखा देख रहे हैं, यहाँ पे यूज़र आईडी लिखकर आ रहा है, तो आपको अपनी यूज़र आईडी तो पता ही होगी, तो आपको यूज़र आईडी पे क्लिक करना है और आप अपनी यूज़र आईडी पासवर्ड डालकर भी इसमें लॉगिन कर सकते हैं। लॉगिन करने के बाद आपके पास कुछ इस तरह से पेज ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देख रहे हैं, आपके पास यहाँ पे अकाउंट सेक्शन लिखकर आ रहा है, जिसमें यहाँ पे योनो पे लिखकर आ रहा है, तो आपको योनो पे पर ही क्लिक कर देना होगा। योनो पे पे क्लिक करने के बाद आपके पास कुछ इस तरह से पेज ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ पे बैंक अकाउंट लिखकर आ रहा है और इसके नीचे transfer to own and other account लिखकर आ रहा है, तो आपको इस पर ही क्लिक करना है। फ्रेंड्स, उस पर क्लिक करने के बाद आपके पास इस तरह से पेज ओपन हो जाएगा। अब ये आपसे पूछ रहा है कि आप अपने ही एसबीआई के अकाउंट में मनी ट्रांसफ़र करना चाहते हैं, तो यदि आप करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, अदरवाइज़ आपको यहाँ पे पे अ न्यू बेनिफिशियरी पर क्लिक कर देना होगा। Friends, pay a new beneficiary पर क्लिक करने के बाद आपके पास इस तरह से पेज ओपन हो जाएगा और आप यहाँ पे देख रहे हैं, यहाँ पे इंटरनेट बैंकिंग प्रोफाइल पासवर्ड लिखकर आ रहा है। तो फ्रेंड्स, बैंक की तरफ से आपको एक प्रोफाइल पासवर्ड भी दिया जाता है, तो वही पासवर्ड आपको यहाँ पर लिखना है और उसके बाद यहाँ से सबमिट पर क्लिक कर देना है। फ्रेंड्स, यदि आप अपना पासवर्ड भूल गए हैं तो आप यहाँ पे देख रहे हैं फॉरगेट प्रोफाइल पासवर्ड लिखकर आ रहा है, तो आप इस पर क्लिक भी कर सकते हैं। फ्रेंड्स, प्रोफाइल पासवर्ड डालते ही आपके पास इस तरह से पेज ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे अकाउंट नंबर या मोबाइल नंबर से दोनों में से कुछ एक चूज़ करना होगा। फ्रेंड्स, आप जिस अकाउंट में मनी ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो वो अकाउंट नंबर आपको यहाँ पे फिल करना होगा। यदि आपका उसमें कोई मोबाइल नंबर रजिस्टर है और आप उसको यहाँ पे फिल करना चाहते हैं तो आप मोबाइल नंबर चूज़ कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे अकाउंट नंबर को चूज़ कर रही हूँ और उसके बाद यहाँ से नेक्स्ट पर क्लिक कर रही हूँ।
Friend, account number choose करने के बाद आपके पास इस तरह से पेज ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ देख सकते हैं यहाँ पे एस बी आई अकाउंट और अदर बैंक अकाउंट लिखकर आ रहा है, तो आप इसे अपने हिसाब से चूज़ कर सकते हैं। मुझे अदर बैंक अकाउंट में मनी ट्रांसफ़र करना है तो इसलिए मैं यहाँ पे अदर बैंक अकाउंट को चूज़ कर ले रही हूँ। उसके बाद मुझे यहाँ पे कुछ इन्फॉर्मेशन फिल करनी है, जैसे कि वो किसके नाम पर अकाउंट नंबर है और वो अकाउंट नंबर क्या है, उसका I F S C code क्या है, उसकी मैक्सिमम लिमिट क्या है, वो जिस इंसान के नेम पर है क्या उसका कोई निक नेम है। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन फिल करने के बाद आपको यहाँ से नेक्स्ट पर क्लिक कर देना होगा। फ्रेंड्स, वो सारी इन्फॉर्मेशन फिल करने के बाद नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद आपके पास कुछ इस तरह से पेज ओपन हो जाएगा, जिसमें यहाँ पर दिखाएगा कि आप किसके अकाउंट में पैसे ट्रांसफ़र कर रहे हैं और उसका अकाउंट नंबर क्या है और उसके अकाउंट नंबर में कितने पैसे हैं वो आपको यहाँ पे शो करेगा। अब आपको कितना पैसा उसके अकाउंट में ट्रांसफ़र करना है वो अमाउंट आपको यहाँ पे फिल कर देना होगा। फ्रेंड्स, अमाउंट फिल करने के बाद आपको यहाँ पे कुछ रिमार्क देना होगा, तो आप जो रिमार्क देना चाहते हैं वो आप यहाँ पे दे सकते हैं। फ्रेंड्स, उसके बाद आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे कुछ लिखा है, you can immediately transfer up to rupees one lakh, amounts above ten thousand take up to four hours to transfer. इसका मतलब यह है कि आप इस तरह से एक लाख रुपए ट्रांसफ़र कर सकते हैं, जो आपका दस हज़ार से ऊपर का अमाउंट रहेगा। यदि आप दस हज़ार से ऊपर का अमाउंट ट्रांसफ़र कर रहे हैं तो उसको ट्रांसफ़र होने में चार घंटे का टाइम लगेगा। फ्रेंड्स, ये सारी इन्फॉर्मेशन फिल करने के बाद आप यहाँ पे पे लिखा हुआ देख रहे हैं, आपको इस पर ही क्लिक कर देना होगा। फ्रेंड्स, पे पर क्लिक करने के बाद आपके पास कुछ इस तरह से पेज ओपन हो जाएगा, जिसमें आपसे कंफर्मेशन मांगी जाएगी, जिसमें यहाँ पे आपका अकाउंट नंबर लिखा हुआ होगा जिसमें आपको पैसे ट्रांसफ़र करने हैं और जिस अकाउंट नंबर से आप पैसे ट्रांसफ़र कर रहे हैं वो यहाँ पे लिखकर आ रहा होगा और आप जितना अमाउंट ट्रांसफ़र कर रहे हैं वो यहाँ पे लिखकर आ रहा है। फिर यहाँ पे एक छोटा सा बॉक्स है, उसमें आपको टिक कर देना है और फिर यहाँ से कंफर्म पर क्लिक कर देना होगा। फ्रेंड्स, कंफर्म पर क्लिक करने के बाद आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पर ओ टी पी आई होगी, तो उस ओ टी पी को आपको यहाँ पे फिल कर देना होगा। फ्रेंड्स, कंफर्म पर क्लिक करते ही आपका ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल हो जाएगा और आपके पास इस तरह से मैसेज आ जाएगा। यहाँ पे लिखकर आ रहा है कि ट्रांजैक्शन is successfully, आपने पाँच हज़ार रुपये का ट्रांजैक्शन सक्सेसफुली कर लिया है और आपका यहाँ पे अकाउंट नंबर शो होगा जिसमें से आपने पैसे भेजे हैं और उस अकाउंट नंबर में आप कितने रुपए बचे हैं वो भी यहाँ पे लिखकर आ रहा होगा। तो फ्रेंड्स, इस तरह से आप अपने मोबाइल से एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट में मनी ट्रांसफ़र कर सकते हैं और आपको बैंक जाने की भी ज़रूरत नहीं है। फ्रेंड्स, आशा करती हूँ आपको ये पूरा प्रोसेस अच्छे से समझ में आया होगा। आज की इस वीडियो में आपको ये इन्फॉर्मेशन देनी थी। यदि आपका कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। और फ्रेंड, इस ऐप को अपने मोबाइल में कैसे इंस्टॉल करना है, कैसे स्टार्ट करना है, उसके लिए मैं एक वीडियो पहले ही बना चुकी हूँ, तो यदि वो आपने नहीं देखी है तो आप प्ले लिस्ट में से जाकर देख सकते हैं। और यदि आपने अभी तक इंस्टॉल नहीं किया है तो जल्दी से इंस्टॉल करिए और इस ऐप का लाभ उठा उठाइए। इसके द्वारा आप कई सारे काम कर सकते हैं और आपको बैंक जाने की ज़रूरत नहीं होगी। तो आज की इस वीडियो में आपको ये इन्फॉर्मेशन देनी थी। आशा करती हूँ आपको अच्छी लगी हो। अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching and listening. Bye bye, take care.